On civil servicePur channel. So everybody I hope so कि आप इस टॉपिक के बारे में जान चुके होंगे, अगर नहीं तो इस video के माध्यम से आपका यह डाउट भी बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। सो Mhadei वन्यजीव अभ्यारण्य जो है उसको बाघ रिजर्व घोषित करने की बात कही गई है। क्यों ये पहल किया जा रहा है, क्यों ये आदेश दिया गया है, किन के द्वारा दिया गया है और हमारे इन्वायरमेंट में, हमारे बायोडाइवर्सिटी में इसके उपस्थिति से क्या इफेक्ट आने वाला है। सो I hope so कि इसके सारे डाउट को हम देखेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है Mhadei वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि बाघ रिजर्व घोषित करने का पहल किया गया है, ठीक है। सो मैप के हिसाब से अगर हम देखें तो ये हमारा प्यारा Goa है और इसकी कैपिटल पणजी। सो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा डाउट आपको यहाँ पे क्रिएट कराया जा सकता है कि जो Mhadei wildlife sanctuary है अभी तक उसके नीचे भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है। तो इन दोनों की अवस्थिति को आपको याद रखना कि ये just alter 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 locations पे एक दूसरे के नीचे हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं मुद्दे पे बात करते हैं। सो हाल ही में बाघ संरक्षण प्रयासों के लिए एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम में बॉम्बे उच्च न्यायालय की Goa पीठ ने Goa सरकार को 24 जुलाई 2023 से तीन माह के भीतर Mhadei वन्यजीव अभ्यारण्य और इसके आसपास के क्षेत्रों को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत बाघ रिजर्व के रूप में अधिसूचित करने का निर्देश दिया गया है, ठीक है। Goa में स्थित Mhadei वन्यजीव अभ्यारण्य अपनी समृद्ध जैव विविधता और आश्चर्यजनक परिदृश्यों के लिए जाना जाता है। सो 208.5 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला यह अभ्यारण्य दक्षिण भारत के पश्चिमी घाट में एक अनमोल रत्न के रूप में अवस्थिति बनाया हुआ है। यह उत्तरी Goa जिले सत्तारी तालुका के बालपोई शहर के पास स्थित है और वन्य जीवों, वनस्पतियों और जीवों की अपनी विविध श्रृंखला के साथ इस अभ्यारण्य ने अपने पारिस्थितिकी महत्व के लिए मान्यता प्राप्त की है, ठीक है। सो यह जो अभ्यारण्य है पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील क्षेत्र पश्चिमी घाट के भीतर अवस्थित है। इसे यहाँ से पॉइंट बन सकता है, इसको प्लीज आप नोट डाउन कर लेना, जिसमें राजसी बाघेरी पहाड़ियाँ शामिल है, ठीक है। और जिसे 560 मीटर की ऊंचाई पर बाघेरी चोटी भी शामिल है, जो कि उत्तरी Goa का सबसे ऊंचा स्थान है। तो इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है। यह पहाड़ी विभिन्न प्रकार की वन्यजीव प्रजातियों के लिए एक प्राकृतिक आवास है और अभ्यारण्य में भारत के मानचित्र के आकार की बहती झील या जलाशय की अनूठी खोज इसके लिए आकर्षक का केंद्र बनाता है, ठीक है। सो Mhadei जो नदी है जिसे मंडोली, सॉरी मंडोवी, याद रखना, मंडोवी, मंडोवी नदी बहाव के रूप में भी जाना जाता है, इस अभ्यारण्य से होकर बहती है, जो कि Goa की जीवन रेखा के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कर्नाटक से निकलकर यह Goa में 81.2 किलोमीटर की कुल यात्रा के बाद पणजी में अरब सागर में मिलने से पहले अभ्यारण्य में 9.4 किलोमीटर क्षेत्र से होकर गुजरती है। तो याद रखना ये नदी भी जो मंडोवी नदी है, जिसको कि जो कि महादेई नदी है, इसको मंडोवी नदी के भी नाम से जाना जाता है और इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में 9.4 किलोमीटर के क्षेत्र से होकर गुजरती है और पूरे Goa में इक्यासी दशमलव दो किमी का कुल यात्रा करने के बाद अरब सागर में जाकर ये मिल जाती है। ठीक है, सो अभ्यारण्य की अविश्वसनीय जैव विविधता और बंगाल बाघों की उपस्थिति ने महादेई वन्यजीव अभ्यारण्य को प्रोजेक्ट tigerReserve के रूप में नामित करने पर विचार किया है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने Goa सरकार को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत अभ्यारण्य और कुल निकटवर्ती क्षेत्रों को बाघ रिजर्व के रूप में अधिसूचित करने का निर्देश दिया है। याद रखना, वन्यजीव, ठीक है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत इसको बाघ संरक्षित क्षेत्र बनाने की बात कही गई है। किसके द्वारा? Goa पीठ के द्वारा, जो कि बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा गठित किया गया था। So everybody I hope so कि आप इसके बारे में जान गए। आपके लिए एक छोटा सा असाइनमेंट है कि आप कमेंट बॉक्स में आप ये कमेंट करिए कि अभी तक, अभी तक महादेव वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि बाघ रिजर्व घोषित किया जाएगा, इसके पहले अभी तक भारत में कितने बाघ रिजर्व भारत में उपस्थित हैं। सो इसको प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। सो चलिए मिलते हैं फिर अगले सेगमेंट में। Thank you so much watching.